हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। ये है साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी एंड ये है पहला मुकाबला एंड होगा हमारा आज का fantasy preview JSK versus EAC। Last year के champions Eastern Cape Sunrisers versus Johannesburg Super Kings. एक बहुत ही अच्छा मुकाबला यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एंड ये गेम खेला जाएगा। एंड अगर आपको प्रोनाउंसिएशन पता है तो आप करेक्ट कर सकते हो, बट मेरे हिसाब से ग्वेकर्वा सेंट जॉर्जेस पार्क पर। एंड मैंने आपके साथ डिस्कस किया था दो दिन पहले, एक दिन पहले, कि कौन से टाइप के प्लेयर कार्ड्स हम आपको प्रेजेंट करेंगे थ्रू द सीजन. तो पहले गेम में पुराने स्टाइल से, वर्ल्ड कप के स्टाइल से जो प्लेयर कार्ड्स थे वो होंगे, बट सेकंड गेम से जो आपका फीडबैक था, जो तरीके से आपको कार्ड्स चाहिए थे, वो आपको ऐसे इस स्टाइल में देखने को मिलेंगे। तो बस एक और गेम का इंतजार, क्योंकि थोड़ा सा समय लग रहा है to work on these cards, तो एक आध गेम में ये कार्ड्स आपको देखने को मिल जाएंगी और फेवरेट प्लेयर कार्ड्स। बट अब चलते हैं आज के प्रीव्यू की तरफ, टाइम फॉर EAC वर्सेस। तो जैसे मैंने कहा था गेम खेला जाएगा at the Saint George's Park in Gqeberha and मेरी विन प्रेडिक्शन है जेएसके की तरफ। आप अपने विन प्रेडिक्शन का फायदा उठा सकते हो by using your predictions on Real11. वहां पे आप विनर प्रेडिक्ट कर सकते हो एंड गेम के सर्टेन इंस्टेंसेस पे अपने येस या नो के सिंपल जवाब से आप पैसे जीत सकते हो। तो बिल्कुल साइन अप करिए। Real11 का ऐप लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। मैं खेलूंगा अपने small leagues on MyMaster11 like always. मैं अपने ज्यादा वहां पे फाइव मेंबर लीग्स खेलता हूँ and mini GLs on Dream11, MyFab11 and Fantasy Dangal. Exchange22 picks हम डिस्कस करेंगे at the end of this video, अगर तब तक वो पिक्स लाइव हो जाते हैं। तो ये हुई आज के प्रीव्यू की बात। Remember to join us at the rate Fantasy Cric Pro on Twitter and Telegram. दोनों के लिंक्स है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो अभी के अभी जाके जुड़ेगा। And like always remember to like, comment, share and subscribe. Bell icon hit करिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस आते रहें। एंड वीडियो बिल्कुल एंड तक देखिएगा, क्योंकि आप चाहे लाइक नहीं करो, कमेंट नहीं करो, बट जब आप वीडियो एंड तक देखते हो तो उससे होता है ये जो वीडियो है ज्यादा लोगों तक पहुंच पाती है। तो ensure you watch till the end and remember to sign up on MyMaster11 and Exchange22. यहाँ पे आपके लिए best offers, no GST and no TDS as well on Exchange22. So don't forget to sign up. And weather report की बात की जाए तो clear weather expected for this game at St George's Park. So that is good news and एक पूरा मुकाबला यहाँ पे हमें देखने को मिलना चाहिए। Pitch report की बात की जाए तो पिचेस यहाँ पे जो थी last year they were good for batting at the start and जैसे सीजन प्रोग्रेस करता गया पिचेस स्लो होती गई, तो मे बी ये प्रोग्रेशन वापस आपको देखने को मिले। बट इंपॉर्टेंट है कि आप ये देखिए कि पिच रिपोर्ट में क्या कहा जाता है। अगर एक यूज्ड पिच है तो फिर मे बी स्टार्टिंग से ही वो पिच स्लो होगी।
एंड जो recent India versus South Africa वाला गेम हुआ था यहाँ पे, वहाँ पे थोड़ा सा ट्रिकी था पिच, सम अनइवन बाउंस भी था वहाँ पे स्पिनर्स के लिए। इवन दो ये गेम थोड़े से गैप के बाद हुआ था, ऐसा कोई रिसेंट गेम उसके पहले यहाँ पे नहीं हुआ था। सो इन केस वैसे ही टाइप की पिच यूज की जाए तो बैटिंग थोड़ी ट्रिकी वहाँ पे हो सकती है। एंड याद रखिए कि लास्ट यहाँ पे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का बोलबाला चला था, रोलोफ वैन डर मर्वे ने पूरी तरीके से यहाँ पे तहलका मचा दिया था। इस साल है लियम डॉसन एज रिप्लेसमेंट। अब यहाँ पे बाउंड्री डायमेंशंस आप एक बार देख लीजिए, 70 मीटर्स टू वन साइड, उसके अलावा 77 स्ट्रेट एंड स्क्वायर बाउंड्रीज थोड़ी सी शॉर्ट है, वन साइड 64, वन साइड 67। तो ये हुई आज के Pitch Report की बात। अब चलते हैं एक्सपेक्टेड 11 की तरफ। तो ईएसी की बात की जाए, ये ऑलरेडी पहले डिस्कस कर चुके हैं। एडम देन है टेम्बा बवूमा या डेविड मलान। टेम्बा बवूमा के अवेलेबिलिटी पे कुछ कंसर्न्स थी, बट जो हमने लास्ट सोशल मीडिया पे अपडेट देखी थी वो यही थी कि उन्होंने टीम को ज्वाइन कर पॉसिबली खेल सकते हैं, that's a probable chance. Jordan Hermann last year बहुत इंप्रेस किया था इन्होंने। Aiden Markram, Tristan Stubbs, you don't need any introduction there. Marco Jansen, Liam Dawson, Beyers Swanepoel या स्वैप स्वानिपोइल जैसे भी इनका नाम प्रोनाउंस किया जाता है, बहुत ही अच्छे तरीके से इन्हें स्काउट आउट किया गया था from the South Africa T twenty auction. And pace bowler हैं, पावर प्ले में बॉल मूव करते हैं, इंटरेस्टिंग रहेगा देखने को कैसे जाता है इनका टूर्नामेंट। एंड बिग हिटर है down the order. Daniel Worrall जो एक रिप्लेसमेंट प्लेयर, सिसांडा मगाला नहीं है अवेलेबल, ब्राइडन कार्स नहीं है अवेलेबल एंड क्रेग ओवरटन नहीं है अवेलेबल, तो डैनियल वॉरल पे रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे बढ़ सकती है। साइमन हार्मर या आयाबुलेला ग्वाकामने, बेस्ड ऑन जिस तरीके की पिच हो यहाँ पे आपको वही स्लॉट में वो हिसाब से प्लेयर दिखेगा। एंड ऑटनियल बार्टमैन जिन पे रिस्पॉन्सिबिलिटीज अब बहुत ज्यादा बढ़ जाएँगी क्योंकि डेथ रोल अब यही निभाएँगे। जेएसके की बात की जाए तो फैफ डुप्लेसी, यहाँ पे Reeza Hendricks, Moeen Ali, Louis du Plooy, Donovan Ferreira, David Wiese, Romario Shepherd, Nandre Burger, Gerald Coetzee, of his innings, and वो चीज आपको फैंटेसी वैल्यू के हिसाब से थोड़ी सी डेंजरस लग सकती है। First innings and second innings record is not great क्योंकि ये इतना ज्यादा हाई रिस्क लेते हैं, इनकी एवरेज मुश्किल से 25 के बिलो चल रही है। बट पिच इन्हें सूट कर सकती है क्योंकि इस तरीके की पिच है कि स्टार्टिंग में बैटिंग के लिए अच्छी होती है and then it slows down as the game progresses. Form भी इनका ठीक ठाक रहा है एंड Matchups कुछ खास सैंपल साइज है नहीं, तो ओवरऑल एक ठीक ठाक पिक इन्हें कहा जाएगा क्योंकि इनके ऑपोजिशन में अगर आपको विकेट कीपर लेना है तो वो है ट्रिस्टन स्टब्स। दोनों सेम टीम से खेल रहे हैं बाय ऑपोजिशन I meant, अगर आपको सिर्फ एक कीपर पिक करना हो एंड ट्रिस्टन स्टब्स का फॉर्म थोड़ा कंसर्न है, कन्वर्जन रेट थोड़ा कंसर्न है, एंड अगर थर्ड या फोर्थ स्पिनर है टीम के तो मे बी उतनी खास उन्हें बॉलिंग भी ना मिले वहां पे। So good option here Adam Rossington. David Malan very likely to play, and जिस तरीके के प्लेयर हैं टी ट्वेंटी के हिसाब से आपको एक अच्छी फैंटेसी वैल्यू देके जाते हैं, अपना समय लेके खेलते हैं एट द स्टार्ट. एक जो कंसर्न रहता है इनके साथ on high scoring pitches, specially जब चेस कर रहे हैं तब वहां पे अपनी विकेट जल्दी दे सकते हैं अंडर प्रेशर, क्योंकि ऐसे टाइप के प्लेयर नहीं कि पहले दूसरे बॉल से अपने शॉट्स खेलने जाएं, क्लासिकल स्टाइल के प्लेयर है। तो फैंटेसी वैल्यू के हिसाब से बहुत अच्छे, स्पेशली जब पहले बैटिंग करते हैं, रिस्क मीटर इनकी क्वाइट लो। टेम्बा बवूमा ठीक ठाक प्लेयर हैं, रिसेंटली इंजरी से जूझ रहे थे, टेस्ट मैच उन्होंने मिस किया, एंड पुअर स्ट्राइक रेट है इनका अगेंस्ट हाई पेस, वहां पे एक्सेलरेट करने को थोड़ा सा ये स्ट्रगल करते हैं। अभी के लिए मेरे टीम से बाहर रहेंगे, बहुत सारे अच्छे ऑप्शन है हमारे पास in this game. Jordan Hermann एक ठीक ठाक पिक कहूंगा इन्हें मैं, एक प्रॉपर टेक्निक है इनके पास, बट फिर भी ऑफ द बैक फुट बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, कट पे, पुल पे, ऑन द लेग साइड, तो काफी अच्छे प्लेयर हैं। बिल्कुल आप जीएल्स में इन्हें ट्राई करेगा in the first set of games. अगर पिच बहुत अच्छी रही फॉर बैटिंग तो फिर आप मे बी इन्हें स्मॉल लीग में भी लेके जा सकते हो। Aiden Markram without a doubt आप इनको बिल्कुल पिक करके जाओगे। जो टेस्ट मैच में एक मुश्किल पिच पे बहुत अच्छी पारी खेली थी इन्होंने, उसके पहले लिमिटेड ओवर्स फॉर्मेट में थोड़ा सा इनका फॉर्म अप एंड डाउन रहा था। Matchups not a big concern, एक इंटरेस्टिंग मैचअप है जो मैं आगे मैचअप सेक्शन में डिस्कस करूंगा, बट उसके अलावा जनरली इस टीम के सिक्स बॉलर एंड साथ साथ में classical batter, one of my favourite players in the modern era, and ये होंगे मेरे लिए एक captaincy vice captaincy choice in this game. इस बात का बिल्कुल ध्यान रखिएगा क्योंकि कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइसेस में अब यहीं पे डिस्कस करूंगा, at the end of the preview में आपको नहीं बताऊंगा वहां पे, क्योंकि जो लोग ध्यान दे रहे हैं उनके लिए ये फायदा बिल्कुल होना चाहिए कि उन्हें पहले से वो इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो ये हुई एडन मार्करम की बात। ट्रिस्टन स्टब्स, इनके लिए कन्वर्जन एक बहुत ही बड़ा कंसर्न रहता है, बहुत ही अटैकिंग प्लेयर है, फर्स्ट बैटिंग में बिल्कुल कंसिडर किया जा सकता है, बट प्रॉब्लम क्या है कि जब जल्दी विकेट्स गिर जाते हैं तब ये आते हैं, तो इनके पास वो स्ट्राइक रोटेशन वाला गेम अब तक स्ट्रांग नहीं है, कंसोलिडेशन वाला गेम बहुत स्ट्रांग नहीं है, तो इसलिए रिस्क मीटर इनके साथ हाई है, एंड अगर कीपिंग भी नहीं कर रहे हैं तो फिर वैल्यू थोड़ी सी कम हो जाती है। मार्को यानसन एक और top captaincy vice captaincy choice. अब वाइल में भी यहाँ पे उतनी खास मूवमेंट ना मिले in comparison to other venues of South Africa, फिर भी with the bat and with the ball overall मिला के आपको बहुत अच्छी वैल्यू दे जाते हैं, एज वेरी लाइकली कि सिक्स या सेवन पे ये बैटिंग भी करेंगे। So hence I think a top captaincy vice captaincy choice again. Fantasy value meter obviously very high, क्योंकि वेरी लाइकली कि चार ओवर्स डालेंगे एंड टॉप सेवन में बैटिंग करेंगे। रिस्क मीटर हाई इसलिए ये वेन्यू पे क्योंकि अगर इन्हें अपफ्रंट मूवमेंट नहीं मिले तो फिर मे बी विकेट्स मिलना इनके लिए कंसर्न पॉइंट हो सकता है, बट क्योंकि सिसांडा मंगाला नहीं है इस सीजन, हो सकता है कि डेथ में भी इन्हें एक आध ओवर मिल जाए। तो ये हुई मार्को यानसन की बात, एक टॉप प्लेयर है ये।
Liam Dawson I think इस वेन्यू पे अच्छा कर सकते हैं, स्पेशली जब सेकंड बॉलिंग करें। एक प्रॉब्लम है इनके साथ कि जब ये पहली बॉलिंग करते हैं थोड़े ज्यादा डिफेंसिव स्टाइल के बॉलर है, तो जब रन्स का प्रेशर हो तब इन्हें विकेट्स मिलती है, वाइल जब प्लेयर्स को खेल के निकालना हो तो तब उस सिचुएशन में मे बी उतनी फैंटेसी वैल्यू इनसे ना मिले। हो सकता है ये 15-20 रन दे के एक 4 ओवर का स्पेल डाल दें, बट उससे आपको फैंटेसी वैल्यू कुछ खास नहीं मिलेगी। तो इस बात का ध्यान रखिए with Liam Dawson, specially when he is bowling first. Beyers Swanepoel, बहुत बात हुई है इनके बारे में across the South African media, and एक proper aggressive pace bowling allrounder है with the ball and with the bat. हमेशा विकेट्स लेने का इनका इरादा रहता है, स्विंग करते हैं बॉल को in the power play, and obviously यहाँ पे कितना स्विंग मिलेगा दैट विल बी सब्जेक्टिव. अगर ये फोर्थ या फिफ्थ बॉलर हैं टीम के एंड हमें पता है after looking at the lineup कि इनसे 3-4 ओवर्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो फिर प्रॉब्ली टीम में आ जाएंगे। Else maybe in the first set of games इन्हें मैं सिर्फ मैं जीएल्स में ट्राई करूं। तो बेयर स्वैपनियोल, डैनियल वॉरेल, अब ये वापस, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एक theme with the Eastern Cape bowlers. ये सारे जो बॉलर्स हैं ऐसे हैं कि जब off the off the pitch इन्हें हेल्प मिले तो वहां पे ये थोड़े ज्यादा लीथल हो जाते हैं, बट क्योंकि इनका होम ग्राउंड ऐसा है कि ज्यादा स्लो बॉलर्स को फेवर करता है, मे बी उतनी हेल्प उन्हें ना मिले। So will be interesting to see how he goes. अगर पिच रिपोर्ट में कहा जाता है कि अपफ्रंट मूवमेंट होगी तो तब इन्हें बिल्कुल ट्राई किया जा सकता है। डेथ में इनके नंबर्स काफी खास खराब है। साइमन हामा, आई थिंक इस टाइप का वेन्यू इन्हें बिल्कुल सूट करना चाहिए, क्योंकि ऑफ स्पिनर एंड बहुत ही डिसिप्लिन लाइन एंड लेंथ से डालते हैं। अगर इन्हें थोड़ा सा भी टर्न मिलता है तो और डबल डबली डेंजरस हो जाते हैं। एंड हमने देखा था in the T twenty blast कुछ गेम्स उन्होंने बैट के साथ भी फिनिश किए थे। तो will be interesting to see how he goes. Second bowling में बिल्कुल इन्हें मैं ट्राई करूंगा, maybe even in my small league teams. आया ग्वाकामने, अब वापस इनके लिए कोटा एक कंसर्न रहेगा कि कितने बॉलर्स हैं आपके पास ऑलरेडी इन द टीम, तो वो हिसाब से इनका बॉलिंग कोटा डिसाइड होगा कि इनको कितने ओवर्स मिलेंगे या नहीं। फर्स्ट सेट ऑफ गेम्स में मे बी इन्हें ना ट्राई करूं, but if he is bowling first तो तब मे बी कुछ टीम्स में जीएल में ट्राई किया जाए। ऑटनियल बार्टमैन, अब इनका रोल यहाँ पे इस साल बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा, क्योंकि I think the only death bowler who inspires any sort of confidence is him. इनके पास एक बहुत ही अच्छा वाइड यॉर्कर है एंड वेरिएशंस अच्छी खासी है। लास्ट गेम 11, लास्ट ईयर इनको 11 विकेट्स मिले इन 5 मैचेस बॉलिंग फर्स्ट, तो काफी इफेक्टिव रह सकते हैं specially in bowling first. But हमने ये भी देखा है कि अक्रॉस लीग जहाँ पे भी ये खेले हैं डोमेस्टिकली, वहां पे जब फ्लैट बैटिंग ट्रैक्स रहती हैं तो थोड़ा सा ये ट्रैवल कर सकते हैं जब अच्छे बैटर्स हो सामने, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। बट पहले बॉलिंग में डेफिनेटली मैंने टीम में लूंगा।
तो ये हुई ईस्टर्न केप की बात। एक पावर पैक टीम, बहुत सारे इंटरेस्टिंग प्लेयर्स, कुछ इंजरी कंसर्न्स। अब चलते हैं जोहानिसबर्ग सुपर किंग्स की तरफ, जो है वापस एक team with some hit and miss players. तो देखते हैं, we start off with Faf du Plessis, the captain of this team. Obviously इनके साथ रिस्क मीटर लो है, स्टार्टिंग में ज्यादा रिस्क नहीं लेते, which is good for us from fantasy perspective. And इनके साथ एक जो प्रॉब्लम है कि अपफ्रंट जब मूवमेंट रहती है तो वहां पे थोड़ा सा रैटल हो सकते हैं एंड स्लोअर टर्निंग पिचेस पे स्ट्राइक रोटेशन में मुश्किल हो सकती है। बट क्योंकि ये पावर प्ले से ही स्टार्ट करते हैं अपनी बैटिंग फर्स्ट बॉल से, तो जब तक वो फेज आता है कि इन्हें स्पिन को खेलना है तब तक वो आपको प्रॉब्ली फैंटेसी वैल्यू ऑलरेडी दे चुके होंगे। तो हेंस डेफिनेटली मेरी टीम में इनको जगह मिलेगी for the first game. Reeza Hendricks good player on flat batting tracks and वापस ऐसे टाइप के प्लेयर है जो पावर प्ले में कैपिटलाइज करने की कोशिश करते हैं एंड ये ऐसा वेन्यू है जहां पे पावर प्ले में batting conditions will be the best and then will deteriorate. Poor strike rotation है इनका against the moving ball, but again on this venue how much will the moving ball be a concern, ये की क्वेश्चन रहेगा। ऑल्सो जब बॉलर्स इन्हें लाइन एंड लेंथ से डालते हैं तब इन्हें पकड़ के रखा जा सकता है, तब इन्हें स्ट्राइक रोटेशन में मुश्किल होगी। मोइन अली, अब maybe this venue might be the venue जो इन्हें थोड़ा ज्यादा सूट करे in comparison to other venues. As हमने देखा है इनके साथ कि जब आप इनको ऑन द बॉडी डालें, थोड़ा सा शॉर्ट डालें, तो तब वहां पे इन्हें मुश्किल आते आ सकती हैं। मे बी इस वेन्यू पे थोड़ा सा इन्हें बेटर बैटिंग कंडीशंस मिले इनके बैटिंग स्टाइल के हिसाब से। अभी के लिए यहाँ पे क्रॉस डाला हुआ है, एस फॉर्म भी इनके साथ नहीं रहा है। एंड अगर सिक्स या सेवन बॉलिंग ऑप्शन है टीम के, कितने ओवर्स इन्हें मिलेंगे वो भी एक कंसर्न रहेगा। हेंस अभी के लिए not in the team, but based on the toss and the lineup ये कॉल बदला जा सकता है। लुइस डुप्लॉय लास्ट ईयर बहुत ही अच्छे रहे थे ये विद द बैट, एंड जहां पे पेस एंड बाउंस वाली कंडीशंस हो वहां पे इनके पास shots all around the ground है। इनका जो वीकनेस है मेनली स्पिन ही है, तो will be interesting to see कि इस टाइप के वेन्यू पे ये कैसा करते हैं, बट डेफिनेटली पहले बैटिंग में इन्हें ट्राई किया जा सकता है। डोनोवैन फरेरा एक similar case to Tristan Stubbs, बहुत सारा पोटेंशियल है इन टाइप के प्लेयर्स में, पावरफुल बॉल स्ट्राइकर, एंड जहां पे, अ, वॉन्डरर्स जैसा ट्रैक हो जो इनका होम ग्राउंड होगा वहां पे खेलना पसंद करते हैं। इस टाइप के वेन्यू पे कैसा करेंगे will be interesting to see. Maybe इस साल विकेट कीपिंग ग्लव्स भी यही लें, एज मैं मुझे नहीं दिख रहा है कि कौन सा दूसरा ऑप्शन, रोनन हर्मन एक ऑप्शन है, बट क्या उन्हें डायरेक्टली 11 में स्लॉट इन किया जाएगा, that will be interesting to see as वो एक रूकी प्लेयर है। तो ये हुई डोनोवैन फरेरा की बात। डेविड वीसा इस टाइप का पिच इन्हें सूट करेगा, इनके जो कटर्स है काफी इफेक्टिव रह सकते हैं यहाँ पे, एंड रिलाई करते हैं ज्यादा वाइड लाइंस पे एंड डिफेंसिव सिचुएशंस में ज्यादा जनरली यूज किए जाते हैं, एंड फिनिशर भी अच्छे हैं, कभी कभार डाउन दी ऑर्डर आके कुछ बड़े हिट्स आपको लगा के दे सकते हैं। फिर आते हैं रोमारियो शेपर्ड की तरफ।
वापस really good player with exponents of cutters and इनके पास एक हाइट अच्छी है जिससे इन्हें बाउंस भी मिलती है। Good finisher down the order and off the back foot, ये काफी अच्छा खेलते हैं। लास्ट ईयर हमने इनसे काफी कैमियोज भी देखे थे विद द बैट, तो डेफिनेटली ये भी टीम में रहेंगे, स्पेशली जब पहले बॉलिंग करते हैं and even in second bowling इनके जो कटर्स है काफी यहाँ पे काम आ सकते हैं। Gerald Coetzee obviously one of the revelations currently, जिस तरीके का इनके पास पेस है बहुत ही लीथल रहते हैं। I don't know यहाँ पे हाथ का साइन क्यों है, क्योंकि ये बिल्कुल एक बहुत ही बड़ा टिक है, क्योंकि फर्स्ट एंड सेकंड बॉलिंग दोनों में इनको विकेट्स मिल सकते हैं। एक विकेट मशीन हो गए हैं ऑफ लेट। नंद्रे बर्गर, अब इनके साथ वही की कंसर्न रहेगा कि इस पिच से उनको कितनी मदद मिलेगी। एल्स इनका जो लेफ्ट आर्म पेस है काफी लीथल है एंड इनके पास एक बहुत ही शार्प इन स्विंगर भी है, तो बिल्कुल ट्राई किया जा सकता है। मे बी इस गेम में ज्यादा in grand leagues based on the conditions. Lizaad Williams, इनके इनकी जो डेथ बॉलिंग है वो भी एक काफी अच्छी एक्सपोनेंट है। इसके इनके पास वो चेंजअप्स है जो काफी डिसेप्टिव है। इनका जो हाई आर्म एक्शन है, ऊपर से इनका जो एक्शन आता है थोड़ा इनके पास एक स्लिंग स्लिंगी सॉर्ट ऑफ एक्शन है एंड कभी हाई आर्म रिलीज होता है, कभी थोड़ा सा लोअर आर्म रिलीज होता है, बट थोड़ा सा ट्रिकी होता है टू पिक एंड वो हिसाब से पहली बॉलिंग में बिल्कुल ये एक अच्छे रिस्क बन सकते हैं आपके लिए। एरन फंगीसो, इन टाइप के कंडीशंस इनको बिल्कुल सूट करने चाहिए। सेकंड बॉलिंग में बिल्कुल इन्हें मैं पिक करूंगा अगर इन्हें टीम में एक जगह मिलती है, क्योंकि जिस एक्यूरेसी से बॉलिंग करते हैं बहुत समय इन्हें विकेट्स मिल सकते हैं ऐसे ट्रैक्स पे। कौन से ट्रैक्स पे इन्हें तकलीफें होंगी, जहां पे ट्रैक्स बिल्कुल फ्लैट होंगे and nothing in it for the bowlers. तो अगर ये टीम में रहते हैं सेकंड बॉलिंग करते हैं तो डेफिनेटली इन्हें ट्राई करूंगा। इमरान ताहिर सिमिलर स्टाइल, थोड़ा इनके पास एक शार्प गूगली है एंड जो जिस स्पेस से स्पिन करते हैं बॉल को कभी कभार पिक करने को भी डिफिकल्टी हो सकती है। तो कभी कभार इनके साथ ये भी हो जाता है कि कंट्रोल के लिए स्ट्रगल करते हैं। ऐसे टाइप के बॉलर है कि जब एक विकेट मिलता है तो फिर दूसरा तीसरा विकेट लेने में इन्हें समय नहीं लगता। तो definitely an interesting choice and वापस सेकंड बॉलिंग में बिल्कुल पिक करूंगा, फर्स्ट बॉलिंग में 50-50 बेस्ड ऑन द पिच. तो ये हुई इमरान ताहिर की बात। अब चलते हैं आज के Matchups की तरफ एंड कुछ।
देखने को कि ये किसके फेवर में जाएगा। अब चलते हैं आज के Dream11 टीम की। So we start with the keeping section and यहाँ पे जैसे मैंने कहा two interesting choices in Tristan Stubbs and Adam Rossington. अभी के लिए मैं जाऊंगा with Adam Rossington for keeping value and क्योंकि जिस फेज में बैटिंग करेंगे they will be the best batting condition for the day. Batting की बात की जाए तो यहाँ पे फैफ डुप्लेसी जैसे मैंने कहा एक स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक है, not too much to think on this section. And Reeza Hendricks अभी के लिए मैं बिल्कुल लेके जाऊंगा। David Malan a call based on the toss and based on the conditions. फिर बात करें यहाँ पे ऑलराउंडर्स की, एडन मार्करम, मार्को यानसन, आप दोनों को बिल्कुल लेके जाओगे। रोमारियो शेपर्ड भी डेफिनेटली इस टीम में एक जगह ढूंढेंगे because of his style of play. तो ये तीन प्लेयर्स यहाँ से बिल्कुल लॉक रहेंगे। पहले मैं उन प्लेयर्स को ले रहा हूँ कि कोई भी सिचुएशन में बिल्कुल ये मेरी टीम में रहेंगे एंड फिर हम लेंगे बाकी प्लेयर्स को। Gerald Coetzee definitely in the side and Imran Tahir in both situations I think मेरी टीम में इन्हें भी जगह मिलेगी। तो ये हुए मेरे main eight players for today. Reeza Hendricks obviously जिस तरीके का स्टाइल ऑफ प्ले कभी कभार सेकंड बैटिंग में इन पे रिस्क लिया जा सकता है, so that will be a call based on the conditions. अब चलते हैं बाकी के प्लेयर्स की तरफ। ऑटनियल बार्टमैन पहले बॉलिंग करते हैं तो डेफिनेटली मेरी टीम में रहेंगे। David Malan if batting first will be in the side. And finally जो लास्ट पिक है थोड़े से ज्यादा ट्रिकी, बट I think कि अगर Moeen Ali is the sixth option of his team तो फिर इन्हें टीम में जगह मिलेगी। इनके सेवेंथ या एट्थ ऑप्शन है इन द बॉलिंग, फिर मैं यहाँ से एक एक्स्ट्रा बॉलर लेके जाऊंगा। तो ये हुई बात आज की फैंटेसी टीम की। जो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन है उन्हें ऑलरेडी डिस्कस किया गया है while discussing the player cards. तो पीछे जाके अगर आपने कोई भी सेक्शन स्किप किया है वहां पे मैंने ऑलरेडी मेरे top captaincy and vice captaincy choices आज के डिस्कस कर लिए हैं। अब चलते हैं हमारे आज के जीएल ऑप्शंस की तरफ। तो जीएल ऑप्शंस की बात की जाए, low select dark horse pick Imran Tahir while bowling second, Louis du Plooy while batting first क्योंकि एक बहुत ही क्लासिकल फिनिशर है, and Ottniel Baartman while bowling first. High select droppers bomb David Malan while chasing, हमने ऑलरेडी देखे हुए हैं इनके नंबर्स जिस तरीके का इनका प्ले है मे बी उन्हें सूट नहीं करे while chasing, and Moeen Ali based on जिस तरीके का इनका फॉर्म है, जैसे मैंने कहा based on the lineup and कितने बॉलिंग ऑप्शंस हैं इनके पास, मैं स्मॉल लीग में भी एक कॉल इन पे लूंगा। Grand league captaincy vice captaincy options, batting first and bowling second Faf and Tahir, batting second and bowling first Marco Jansen and Shepherd, and दोनों सिनेरियोज में मार्करम एंड जेराल्ड कोएट्जिया। तो ये रहे मेरे आज के Grand League Options. I hope आप सबको ये वीडियो पसंद आया हो। एंड जो सेकंड वीडियो होगा it will be with more numbers and जैसे मैंने कहा था जो नए स्टाइल का प्लेयर कार्ड है वो भी मैं आपको यहाँ पे डिस्प्ले करूंगा। So till then remember to join us at the rate fantasycricpro on Twitter and Telegram. अगर आपने वीडियो नहीं लाइक किया हो तो अभी के अभी लाइक कर लीजिए। And just for fun predict in the comments आपको क्या लगता है कितने रन बनाएंगे आज एडन मार्करम। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in and thank you so much for all your support.